दोस्तों, आज मैं आपको YouTube channel पर वीडियो अपलोड करने का सबसे बेहतरीन तरीका बताने वाला हूं, जिससे कि आपका वीडियो सर्च लिस्ट में आ जाएगा और इम्प्रेशन में भी जाने लगेगा, जिससे कि आपके वीडियो का वायरल होने का चांसेस बढ़ जाएगा। दोस्तों, आज मैं आपको जिस तरीके से बताने वाला हूं, अगर आप उस तरीके से अपने वीडियो को अपलोड करते हो तो आपके एक वीडियो के साथ साथ दो चार या आप चार या पाँच वीडियो को भी प्रमोट कर सकते हो। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने फ़ोन में वाई टी स्टूडियो अगर आपके फ़ोन में होगा तो आपको डिलीट करना होगा, क्योंकि वाई टी स्टूडियो वो फीचर्स नहीं देता है जो फीचर्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है, आइए जानते हैं कि YouTube channel पर वीडियो अपलोड कैसे किया जाता है एकदम परफेक्ट तरीके से। दोस्तों, इसके लिए सिंपली आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। और दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में वाई टी स्टूडियो होगा तो आपको इसको डिलीट कर देना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पे YouTube का जो आइकन दिखाई देगा, आपको YouTube के आइकन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, अब आपको यहाँ पे अपने किसी अपने उस अकाउंट को लॉगिन कर लेना है, जो अकाउंट मतलब जिस अकाउंट पर वीडियो अपलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही कर रखा है, तो यहाँ पे आपको इसको ओपन कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे दोस्तों थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लेना है। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों आपके सामने थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, फिर आपको यहाँ पे अपने प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप अपने प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक कर देते हो तो आपको यहाँ पे योर चैनल के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे मैनेज वीडियो का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको मैनेज वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है।
आप भी अपने इंस्टाग्राम पोस्ट या रील पर।
मैनेज वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो पे क्लिक कर देना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको अपने फ़ोन से वाई टी स्टूडियो डिलीट कर देना है, तभी आपको आपके सामने यह फीचर्स ओपन हो जाएगा। फिर आपके सामने दोस्तों थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेता है, फिर आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे करना क्या होता है, सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे आपके चैनल का डैशबोर्ड ऑन हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे डैशबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, सबसे ऊपर वाले यानी प्रोफाइल के नीचे जो ऑप्शन है आपको उस पर उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, यानी आपके चैनल का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे करना क्या होता है, सिंपली से तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक एरो का आइकन दिखाई देगा, तो आपको इस एरो के आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एरो के आइकन पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। फिर आपको इसको यहाँ पे फिर से आपको एरो के एरो के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट्स में आ जाना है और उस वीडियो को चूज कर लेना है जिसको आप अपलोड करना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं गैलरी में जाके एक वीडियो चूज कर लेता हूँ जिसको मुझे अपलोड करना है। वीडियो को चूज करने के बाद दोस्तों आपको कर देना है ओके। ओके करने के बाद दोस्तों आपको जो वीडियो है आपके चैनल पर अपलोड होने लगा है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, जब तक आपका वीडियो अपलोड हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं अभी 20% या दो मिनट में इतना इतना क्या पूरा टाइमिंग दे जाता है कि कितनी देर में यहाँ अपलोड होगा। फिर जब तक ये अपलोड हो रहा है तब तक आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपने टाइटल को ऐड कर देना है। कोई भी टाइटल आपको यहाँ पे ऐड कर देना है, नहीं लगा देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे एक बढ़िया सा टाइटल ऐड कर देना है। यहाँ पे सबसे पहले टाइटल ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद दोस्तों आपको इस टाइटल को फिर से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको इसी डिस्क्रिप्शन में इस टाइटल को भी ऐड कर देना होता है। दोस्तों टाइटल को यहाँ पे पेस्ट करने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा लिख देना है, यानी आपने अपने वीडियो में क्या बताया है थोड़ा बहुत यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पर मैंने पहले से लिख रखा है तो यहाँ पर डायरेक्ट मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे thumbnail को जो ऑप्शन दिखाई देगा तो आपको कोई से एक thumbnail ऐड कर देना है अगर आपने बनाया होगा तो। अगर आप thumbnail बनाना नहीं जानते हो तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया है, वहाँ से आप thumbnail क्रिएट कर सकते हो, यानी आप जान जाओगे कि कैसे thumbnail क्रिएट क्रिएट किया जाता है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, एक thumbnail ऐड कर देना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वीडियो सबसे ज़्यादा आपके मतलब जो वीडियो का इंप्रेशन होता है वह आपके thumbnail से ही आता है। अगर आप अपने thumbnail को जितना बढ़िया बनाओगे उतना ज़्यादा लोग इसे पसंद करेंगे और आपके वीडियो का व्यूज या जो वॉच टाइम होता है वो सब बढ़ेगा। तो यहाँ पे मैं अपना thumbnail यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। thumbnail ऐड करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे करना क्या होता है, सिंपल से एकदम छोड़ एकदम नीचे आ जाना है। यहाँ पे एकदम नीचे आ जाना है, नीचे स्लाइड करना है तो आपको यहाँ पे जो एस और नॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पे ने नो कर देना है। अगर आप बच्चों के लिए कोई वीडियो नहीं बना रहे हो, यानी ऐसा कोई वीडियो नहीं है जिसको केवल बच्चे देख सकें, तो आपको यहाँ पे नो कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे शो मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्लाइड करते हुए आ जाना है। ये सबको यहाँ पे आपको अवॉइड कर देना है, यानी छोड़ देना है। फिर आपको यहाँ पे करना क्या होता है, जो टैग होता है सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके वीडियो का टैग। अगर आपको आप चाहते हो कि आपका वीडियो सर्च लिस्ट में आ जाए तो आपको टैग सबसे पहले तो आपको जो trending tag होते हैं वो यहाँ पे ऐड करना होता है। जैसे कि यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने YouTube channel पर यदि आपको कुछ जानकारी चाहिए होता है तो YouTube को ओपन कर देते हो और डायरेक्ट बोल देते हो, जैसे कि वीडियो अपलोड YouTube channel पर वीडियो अपलोड कैसे करें, तो आप डायरेक्ट अपने वीडियो पर मतलब यूट्यूब ओपन करते हो, डायरेक्ट बोलते हो कि YouTube channel पर वीडियो अपलोड कैसे करें, तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन, बहुत सारा वीडियो आ जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यही चीज़ होता है, आपको टैग यही ऐड कर देना है कि YouTube channel पर वीडियो अपलोड कैसे करें। तो यहाँ पे आपको उस टैग को ऐड कर देना है जिसको आप, जो कि आप अपने वीडियो, जो आपका टॉपिक है वीडियो का, उसी तरीके से होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे मेरा टॉपिक ये है, ये जो वीडियो मैं अभी अपलोड कर रहा हूँ इसमें बताया हूँ कि कैसे आप क्यूआर कोड स्कैन का जो फ्रॉड होता है, मतलब दोस्तों इस वीडियो को आप भी देख लीजिएगा अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो। यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ, जैसे कि मैं कुछ टैग यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे क्यूआर कोड कैसे काम करता है। तो यहाँ पे अगर आप अब कोई लिखेगा क्यूआर कोड कैसे काम करता है तो मेरा वीडियो ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको टैग जो डालना है बहुत ज़्यादा चुनिंदा, मतलब बढ़िया बढ़िया टैग आपको ऐड करना होता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे टैग यहाँ पहले ही ऐड कर रखा है, डायरेक्ट मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। दोस्तों अगर आपको भी trending tag आपको अपने अपने चैनल के लिए, अपने वीडियो के लिए बनाना है, निकालना है टैग, तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया है, वहां से आप trending tag निकाल सकते हो आप अपने वीडियो के लिए। आपका टॉपिक कोई भी हो, कोई भी किसी भी कैटेगरी का वीडियो क्यों ना हो, आपको वहाँ पे जो टैग होते हैं वह मिल जाएंगे। तो आपको एक बार इस, उस वीडियो को देख लेना है कि कैसे टैग निकाला जाता है। यहाँ पे मैं टैग ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि आपका जो टैग है वह 500 वर्ड के अंदर ही होना चाहिए, लेकिन जो मेरा है अभी वह है पाँच सौ सैंतीस हो गया। तो मैं यहाँ पे कुछ डिलीट कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। फिर यहाँ पे देख लीजिए चार सौ अट्ठानवे मेरा जो टैग है वह कंप्लीट हो चुका है। अब आपको करना क्या होता है, सिंपली आपको यहाँ पे अगर आप चाहें तो वीडियो जो लैंग्वेज है उसको भी चूज कर सकते हैं। अगर यहाँ पे दोस्तों वीडियो लैंग्वेज चूज कर लेते हो तो यह उस आदमी के पास भेजेगा जो आ, इस लैंग्वेज, मतलब आपका जो लैंग्वेज होगा, जैसे कि अगर आपका हिंदी है तो यह उस आदमी, उस क्रिएटर, उस मतलब पर्सन के पास भेज देगा जो हिंदी में देखना पसंद करते हैं। तो आपको यहाँ पे अपने लैंग्वेज को भी चूज कर लेना है। अगर आप चूज नहीं करते हो तब भी यहाँ पे आपका वीडियो वायरल हो जाएगा, लेकिन हो सके जितना हो सके आप अगर आप हिंदी बनाए हो तो आपको हिंदी में भी ऐड करना होगा यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों आपको कैप्शन चाहे तो आप ऐड करें या ना करें, रिकॉर्डिंग डेट भी डाल सकते हो कि आपने अपने वीडियो को कब बनाया था। आप अगर चाहें तो डाल सकते हो, नहीं तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट हटा देना। यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आ जाना एकदम स्लाइड करके।
वीडियो लोकेशन अगर अगर आप देना चाहते हो कि दोस्तों जैसे कि अगर आप रोड शो या कुछ भी कर रहे हो तो आपको यहाँ पे वीडियो लोकेशन ऐड कर देना है। आप कुछ भी ऐड कर दोगे तो यह ले लेगा। फिर आपको यहाँ पे थोड़ा एकदम नीचे आ जाना है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे आपको इसको इनेबल रहने देना है, अलाउ एम ये सब इनेबल रहने देना है। फिर आपको यहाँ पे अगर आपने कोई कैटेगरी नहीं चूज किया है कि आप किस कैटेगरी पे वीडियो बना रहे हैं, बना रहे हो, तो आपको यहाँ पे कर देना है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी मैंने कर रखा है, तो अगर आप चाहें तो इस पर क्लिक करके कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर क्लिक कर देता हूँ, एक कैटेगरी चूज कर लेता हूँ, हालांकि मैंने पहले ही कर रखा था। फिर आपको यहाँ पे देख लेना है सब कुछ ठीक ठाक है, तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि इस वीडियो को मतलब एक वीडियो के को लेकर आप बहुत सारे वीडियो को प्रमोट भी कर सकते हो, तो यहीं से आप किसी भी वीडियो को प्रमोट कर सकते हो। दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या होता है, ऐड टू एंड स्क्रीन, जो आपने देखा होगा कि कभी-कभी एंड स्क्रीन पर भी ख़त्म होने लगता है वीडियो, दो चार वीडियो दे दे, दे जाता है, तो आपको वही करना है। यहाँ पे आपको ऐड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको कोई सा भी एक एंड स्क्रीन फ्रेम चूज कर लेना है। तो यहाँ पे मैं एक end screen frame element choose कर लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैं दो वीडियो डालूंगा बस। आप चाहें तो दो तीन चार वीडियो भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऐसे इतना ही कर रखा है। फिर आपको यहाँ पे अगर आप चाहें कोई और वीडियो लगाना तो आपको यहाँ पे इस यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ से कोई सा वीडियो यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जैसे कि मैं उस स्थान पे इस चीज़ को डाल देता हूँ। अब आपको यहाँ पे कर देना है सेव, फिर यह सेव हो जाएगा। आप चाहें तो दो या तीन वीडियो ऐड भी कर सकते हो। फिर आपको ऐड कार्ड पे क्लिक कर देना है। आपने देखा होगा कि बहुत सारा वीडियो चल रहा होता है, फिर ऊपर से एक नाम लिखा हुआ आ जाता है, एक कार्ड आ जाता है, जिस पे अगर आप क्लिक कर देते हो तो एक नया वीडियो शुरू हो जाता है। तो आपको ऐसे ही यहाँ पे लगाना होता है। जैसे कि यहाँ पे मैं लगा देता हूँ एक कार्ड, एक वीडियो यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। फिर आपको यहाँ पे वीडियो पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से आप किसी भी एक कार्ड, किसी भी वीडियो को चूज कर लेना। जैसे कि यहाँ पे मैं कर लेता हूँ माई एक्टिविटी, यहाँ पे मैं इसे चूज कर लेता हूँ। फिर अगर यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों इस तरीके से, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई अगर क्लिक करेगा तो यह वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। आप जितना चाहें उतना वीडियो लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों आप कम से कम ही लगाइएगा। जैसे कि अगर आपका तीन मिनट का वीडियो है, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन वीडियो कार्ड में लगाइएगा और एंड स्क्रीन में भी दो या तीन लगाइएगा। इससे जो वीडियो का इंप्रेशन होता है बहुत ज़्यादा तेज़ होता है। फिर आपको यहाँ पे सेव पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे करना क्या होता है दोस्तों, आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों फिर से नेक्स्ट कर देना। देख लीजिएगा यहाँ पे यह चेक कर लेता है कि अगर आपके वीडियो पर कोई कॉपीराइट क्लेम या स्ट्राइक आने वाला हो या कोई आपके पास कॉपीराइट क्लेम है इस वीडियो में, या चेक करके यहीं बता देता है।
फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट करके आ जाना है। फिर आपको यहाँ पे दोस्तों करना क्या होता है, दोस्तों यहाँ पे आपको दो चार ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि प्राइवेट, अनलिस्टेड, पब्लिक। अब यहाँ पे दोस्तों एक और दिखाई देता है शेड्यूल का। अगर आप शेड्यूल पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे मैं शेड्यूल पे क्लिक कर देता हूँ, फिर अगर आप चाहते हो कि आपका डाटा ऑन रहे या ना रहे, आपका फ़ोन चार्ज रहे या ना रहे, बंद रहे या कुछ भी रहे, अगर यहाँ से कोई टाइम सेट कर देते हो या कोई टाइम ऐड कर देते हो तो वह इतने टाइम पे ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा, चाहे आपका फ़ोन कैसे भी रहे, बंद रहे, डाटा ऑफ रहे, इससे कोई मतलब नहीं है। वह उतने बजे, जितने बजे का आप करोगे उतने बजे ही अपलोड हो जाएगा। अगर आप दोस्तों यहाँ पे अनलिस्टेड कर देते हो, यहाँ पे अगर आप अनलिस्टेड कर देते हो तो यह पोस्ट तो हो जाएगा, लेकिन आपके वीडियो सिर्फ या आप ही देख सकते हैं, आपके अकाउंट पर ही रहेगा। अगर आपको यहाँ प्राइवेट कर देते हो या भी अपलोड हो जाता है, लेकिन इसे केवल आपके सिवा और कोई नहीं देख पाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको पब्लिक करना है तो आपको यहाँ पे पब्लिक कर देना है। पब्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है पब्लिक का, तो आपको पब्लिश पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं पब्लिश पे क्लिक कर देता हूँ, लेकिन दोस्तों इसके पहले आपको फिर से डिटेल में आ जाना है, सब कुछ देख लेना है ढंग से भरा हुआ है या नहीं, फिर इसके बाद आप इसके बाद ही आपको पब्लिक करना है। विजिबिलिटी में आके आपको यहाँ पे पब्लिश के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो यह ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा और यह वीडियो जो है कि बहुत तेज़ी से वायरल होने लगेगा।